बीजेपी ने चिरा, चिराग पासवान को एज अ वेपन यूज किया जेडीयू के ही विपरीत में।
हम्म हाँ
योगी सरकार नहीं, मुकेश सहनी जी बोलिए मोदी सरकार, जिसके साथ आप गठबंधन में बिहार में है। एक ही गठबंधन के नीतीश कुमार जी भी हैं, सहनी जी भी हैं, योगी जी भी उसी बीजेपी के हैं।
जी जी।
तो अगर एक दूसरे के प्रति इनका सामंजस्य अच्छा नहीं है तो किस बात का गठबंधन?
सन ऑफ मल्ला कहे जाने वाले मुकेश सहनी को योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश से भगा दिया। जी हाँ, बिल्कुल। बनारस पहुंचे थे, एयरपोर्ट से बाहर नहीं निकलने दिया, कार्यकर्ताओं पर लाठियां बरसाई और वापस मुकेश सहनी को कोलकाता वाया पटना लौटना पड़ा। आकर भले ही गरजते दिखाई दिए योगी सरकार पर। खैर, हमारे साथ सारिका पासवान जी हैं, राजद की नेत्री हैं, इनसे बात करेंगे। पूरे घटनाक्रम को कैसे देख रही है मैम?
मुझे लगता है कि ये जो स्क्रिप्ट है ना वो बीजेपी के द्वारा लिखी गई थी, जिसमें कि मेन लीड रोल में मुकेश सहनी दिखे और उन्होंने जाकर के यूपी में जो उन्हें यूपी में एक अपनी उपस्थिति दर्ज करानी थी कि देखो देखो मैं आ गया हूँ, सहनी मैं आ गया हूँ, सहनी मेरे जो भाई लोग हैं आप लोग एकजुट होइए।
हाँ हाँ हम्म हम्म हम्म
जिस तरीके से पिछले विधानसभा में हमने देखा बीजेपी ने चिरा, चिराग पासवान को एज अ वेपन यूज़ किया जेडीयू के ही विपरीत में, तो ये मुझे लगता है ये पूरी की पूरी पटकथा जो है ना वो बीजेपी के द्वारा तैयार थी।
हम्म हाँ हम्म
ये गए मुकेश सहनी अपने भाई कार्यकर्ताओं को इन्होंने पिटवा दिया, एक अंदर उनके जगा दिया कि भाई सहनी सारे सहनी समाज जो है आप लोग एकजुट होइए, देखिए हमारे साथ किस तरह का व्यवहार हो रहा।
हम्म
लेकिन असल में ये एक पूरी की पूरी जो कहते हैं ना पूर्ण नियोजित ढंग से की गई तैयार स्क्रिप्ट पूरी तैयार थी बीजेपी के द्वारा और उसी तहत ये कार्य हुआ है।
पर मुकेश सहनी तो कह रहे हैं कि योगी सरकार तानाशाही पर उतर आई।
योगी सरकार नहीं, मुकेश सहनी जी बोलिए मोदी सरकार, जिसके साथ आप गठबंधन में बिहार में है।
हाँ
तो कहीं आपका सुर और ताल बदल जा रहा है और कहीं जाकर के आप कुछ और गीत गा रहे हैं। एक विचारधारा की लड़ाई लड़िए ना, आप किसको बेवकूफ बनाना चाह रहे हैं? बिहार की जनता को आपने बेवकूफ बना दिया, अब क्या यूपी की जनता को आप बेवकूफ बनाना चाह रहे हैं? आप अपने ही समाज के लोगों को बेवकूफ बनाना चाह रहे हैं। लेकिन जान लीजिए मुकेश सहनी जी, अब सहनी समाज का कोई आदमी आपके जैसा अंगूठा छाप नहीं रहा। सब विद्वान है, सब समझते हैं, आपकी हर चाल को समझते हैं और वो जान रहे हैं कि आपकी ऐसी जो थर्ड ग्रेड की स्क्रिप्ट है ना, इस पे वो लोग अमल नहीं करने वाले हैं। जाग चुका है वो समाज और अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ने के लिए। भाई ओबीसी की आरक्षण समाप्त कर दी गई, क्या किया आपने? आप तो उसी गठबंधन को धर्म अभी तक निभा रहे हैं।
हम्म
आप अगर वाकई में उनकी विचारधारा के साथ आपकी विचारधारा नहीं मिलती तो निकलिए उस गठबंधन से बाहर, निकल के बाहर बताइए जनता को कि देखिए आप कितने मजबूत आपकी जो है सोच और आपकी बात है कि मैं ऐसी विचारधारा वाले लोगों के साथ समक्ष नहीं खड़ा हूँ, उनके साथ गठबंधन में नहीं हूँ।
हम्म हम्म
तो ये तो वही वाली बात हुई कि आप जगह जगह के हिसाब से बदल रहा है आपका स्टेटमेंट। लेकिन ये पूरी की पूरी जो है ना ये बीजेपी के द्वारा नियोजित जो भी हुआ है घटनाक्रम।
पर मैम, मुकेश सहनी बिहार सरकार में मंत्री हैं और जिस तरीके से वाराणसी बनारस में एयरपोर्ट से बाहर नहीं निकलने दिया गया। क्या मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इस पर अपनी प्रतिक्रिया देनी चाहिए?
क्या योगी जी आ, मोदी जी से बाहर हैं? क्या बीजेपी से बाहर हैं?
हम्म हम्म
नहीं है। अब बताइए, एक ही गठबंधन के नीतीश कुमार जी भी हैं, साहनी जी भी हैं, योगी जी भी उसी बीजेपी के हैं, तो अगर एक दूसरे के प्रति इनका सामंजस्य अच्छा नहीं है तो किस बात का गठबंधन?
जी जी।
तो सब ये सब दिख रहा है कि अंदर खाने कुछ भी सही नहीं है। रसमकसी जो बिहार में चल रही थी वो यूपी में अच्छे से धरती पे दिखाई दे रही है लोगों को। पूरी देश देख रही है कि बिहार का गठबंधन है जो कितना खोखला और कितना झूठा है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल, राजद के नेता को मुकेश सहनी ने कुत्ता, बिलाई और बेवकूफ कहा है।
<laughs> देखिए, जो जेडीयू के गठबंधन में जितने भी अभी दले हैं उन सब का जो है ना मर्यादा पार कर चुके हैं वो लोग। अब उनके बीच में कोई भी नैतिकता रही नहीं है उनके अंदर। तो अगर इस तरह के स्टेटमेंट वो दे रहे हैं तो दिखा रहा है ओछी राजनीति करना इनका एक परम धर्म बन गया है, क्योंकि अब ये और तो कुछ कर नहीं सकते हैं, विकास की बात तो करना नहीं है, तो इस तरह की उल जलूल स्टेटमेंट दे के लोगों को उलझाए रखना चाहते हैं, विपक्ष को भी उलझाए रखना चाहते हैं। लेकिन हम अपने एजेंडे पे कायम हैं। हमारा एजेंडा था बेरोजगारी, महंगाई, सुरक्षा, बिहार का विकास। आप बाकी आपको जो बोलना है आप बोलते रहिए, कुत्ता बिलाई बंदर जो बोलना है बोलिए, लेकिन बिहार की जनता जा रही है कि ये ठगों के गठबंधन है जो ठग करके, मतों का ठग करके, डकैती करके, चोरी करके सरकार बना चुके हैं। तो ऐसे गलत हथकंडे अपनाने दीजिए उनको, उनका ही वो चरित्र दिखा रहा है।
कल जो भी घटनाक्रम हुआ वो बीजेपी के तरफ से वेल स्क्रिप्टेड था, ऐसा हम नहीं, ऐसा राजद नेत्री सारिका पासवान जी कहते नजर आ रही है। खैर, LiveCities के साथ बने रहे, हम तमाम लेटेस्ट तस्वीरें लगातार अपडेट करते रहेंगे। कैमरा पर्सन गुड्डू के साथ मैं वसीम, LiveCities पटना।